Hello guys, welcome to ambitiousbaba.com। मैं हूं गणेश रावत और आज जो टॉपिक हम लोग करने जा रहे हैं वो एलिगेशन Mixture का सेकंड पार्ट, यानी कि पहले पार्ट में मैं इसका कंसेप्ट बता चुका हूं, ठीक है। आज थोड़ा सा इसका जो रूल है एलिगेशन का वो भी देख लेंगे क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले। एंड जो भी आज क्वेश्चन है तो वो हम लोग देखेंगे और जो एलिगेशन Mixture से एक्चुअली जो स्टूडेंट को डर लगता है वो डर आज निकालने की कोशिश करेंगे। ये टॉपिक मैंने पिछले वीडियो में भी बताया, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो आज के वीडियो में एलिगेशन का क्वेश्चन तो उठाएंगे ही, साथ में कुछ ऐसे क्वेश्चन को उठाएंगे जो दिखने में नहीं लगते हैं कि एलिगेशन का है। कुछ ऐसे क्वेश्चन को भी उठाएंगे जो दूसरे टॉपिक से रिलेटेड है, बट वहां एलिगेशन का यूज कर सकते हैं। और एलिगेशन का अगर आप वहां पे यूज करते हैं तो क्वेश्चन बहुत छोटा हो जाता है, मतलब सॉल्यूशन बहुत छोटा हो जाता है। तो चलिए आज हम लोग अभी स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन जो कि प्योर एलिगेशन का क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन यहाँ पे लिखा हुआ, milk vendor has two cans of milk, the first contains 25% water and the rest the milk. The second contains 50% water. Obviously 50% water means जो रेस्ट है वो 50% मिल्क हो जाएगा। How much milk should he mix from each of the containers, है ना, दो कैंस है, उन दोनों में से कितना वो निकाला जाए to get 12 litre of milk such that the ratio water to milk is three is to five. Question क्या है कि दो कंटेनर है, ठीक है, एक ये कंटेनर है, एक ये है, और इससे मिक्स, इससे यहां पे निकाला गया, इससे निकाला गया, इससे निकाला गया, ठीक है। तो यहां पे बोला है कि जो रेशियो है वो थ्री इज टू फाइव का रेशियो बने इसमें, वाटर टू मिल्क है ना, और अगर मिल्क टू वाटर लेंगे तो फाइव इज टू थ्री, बराबर। तो कितना इसमें से निकाला है। अब चलिए, ये कंटेनर ए है और ये कंटेनर बी है, इससे निकाल करके आ, ये लिया गया। तो सबसे पहले हम लोग देखिए, इसको हम मैं दो तीन तरीके से आपको बना करके बताऊंगा, ठीक है, दो दो तीन तरीके से इसमें बता करके इसमें बताऊंगा कि कैसे कैसे इस टॉपिक को बना सकते हैं। इस क्वेश्चन को दिखने में बहुत डेंजर लग रहा है, बहुत बड़ा लग रहा है, बहुत डिफिकल्ट लग रहा है, बट एक्चुअली में बहुत सिंपल क्वेश्चन है। कैसे, पहला कंटेनर का देखते हैं, पहला कैंस का क्या लिखा है, फर्स्ट कंटेंट्स कितना, 25% वाटर। सी गाइस, पहला जो है वो कितना है, 25% वाटर। अच्छा, इसको कैसे बनाऊं मैं, ठीक है, पहला कंटेंट कितना है, वाटर कितना कंटेन कर रहा है, फिफ्टी, 25% वाटर। तो 25% वाटर का मतलब है 1/4 वाटर कंटेन कर रहा है। मिल्क कितना कंटेन करेगा, 3/4 मिल्क। सेकंड में कितना है, 50%, तो 1/2 वाटर, 1/2 मिल्क, है ना।
अब चाहे तो आप इसको मिल्क के तरीके से बनाइए, पहले में जो मिल्क कितना है वो सब पता चल गया, इसमें मिल्क है थ्री बाय फोर, इसमें मिल्क है वन बाय टू। जो यहाँ पे जो mixture, जो दोनों को मिक्स करके यहाँ पे रेशियो लिया गया, तो अगर उसमें देखा जाए तो कितना है यहाँ पे, अगर वाटर की बात किया जाए तो थ्री बाय एट वाटर है और मिल्क कितना है फाइव बाय एट मिल्क है। ये थर्ड में जब तीन एक तरीके का चीज मिल गया हो तो आप आसानी से निकाल सकते हैं, है ना। एलिगेशन का जो रूल है, तो रूल क्या था एलिगेशन का, C D M D minus M M minus C, ये आता है, ठीक है। अब देखते हैं हम लोग कि कैसे इसको बनाएंगे। मैं इसको मिटा देता हूं, ये पार्ट बस इतने में ही बन जाएगा। ये तो मैंने आपको एक्सप्लेन करने के लिए इतना बनाया, बट अगर आपको क्लिक करता है तो वहीं पे आप आंसर निकाल सकते थे। चलिए वाटर से पिक करते हैं तो वन बाय फोर पहले में वाटर है, दूसरे में वाटर कितना है वन बाय टू है, और जो फाइनल, अ, यहाँ पे mixture है उसमें कितना वाटर है थ्री बाय एट, बराबर। अब देखते हैं, आप इसको यहाँ पे माइनस कीजिए, ठीक है। तो अगर three by eight minus one by two करते हैं तो कितना आ जाएगा, थ्री माइनस फोर हो जाएगा ना, यानी one by two minus, okay हाँ, one by two minus three by eight करते हैं तो यहां पे क्या आ जाएगा फोर माइनस थ्री, यानी कि वन बाय एट हो जाएगा। तो किससे माइनस किया ये, तो यहां पे आ जाएगा वन बाय एट, और इसको अगर माइनस करते हैं three by eight minus one by four, तो यहां टू आ जाएगा वन बाय एट, ये भी वन बाय एट आ रहा है। इसका साफ मतलब है कि दोनों जो रेशियो दे रहा है, मैंने आपको बताया था कि ये जो आता है रेशियो वो क्या आता है, क्वांटिटी का रेशियो, और क्वांटिटी इज गिवन कितना ट्वेल्व लीटर, तो आंसर अपना क्या हो जाएगा सिक्स लीटर, सिक्स लीटर, यानी दोनों से छह लीटर, छह लीटर आप पिक कीजिए, आपका रेशियो क्या बनेगा water to milk three is to five. अब ये तो एक तरीका था, आप चाहते तो ये पार्ट भी लेकर के देखिए, आंसर वही आना है। कैसे, चलिए मैं दिखाता हूं, ठीक है। यहां पे आप अगर मिल्क वाला पार्ट लेंगे तो थ्री बाय फोर और यहां पे कितना आ जाएगा, ये तो वन बाय टू ही रहेगा, लेकिन यहां पे आपको पांच बाय आठ करना पड़ेगा, बराबर ना, क्योंकि मिल्क टू वाटर कितना है, सॉरी मिल्क कितना है फाइव बाय एट है, तो फाइव बाय एट है। अब देखते हैं फाइव बाय एट अगर one by two minus five by eight करते हैं तो कितना आएगा, four minus five minus one by eight यहां पे आ रहा है, ठीक है। और थ्री बाय फोर करते हैं तो उल्टा करना पड़ेगा, five by eight minus one by two, तो कितना आ रहा है, वन बाय एट ही आ रहा है। और यहां पे करेंगे one by, sorry three by four minus five by eight करेंगे, तो यहां पे देख लीजिए एलसीएम आठ आ जाएगा, यहाँ पे two, two into three six minus five one by eight, तो तब भी वन बाय एट ही आ रहा है ना। तो Allegation Mixture में आपको तीन चीजें ऐसा ढूंढना है जो एक ही तरह का हो। अब मैं आपको एक और तरीके से बताता हूं। ये देखिए परसेंटेज, ये परसेंटेज, बट ये जो फाइनल Mixture दिया है वो रेशियो में दिया है, तो क्या हम उसको रेशियो में परसेंटेज में ला सकते हैं क्या? अगर उसको परसेंटेज में ले आए ना तो वैसे भी बन जाएगा। देखिए आपको इतना भी नहीं करने का जरूरत था कि वन बाय फ्रैक्शन में निकालने का कोई जरूरत नहीं था इस क्वेश्चन को, सिर्फ आपको एलिगेशन ध्यान रखना है, C D M, M minus C हो जाएगा एंड डी माइनस एम, बस ये रेशियो आपको ध्यान रखना है, ये रूल आपको ध्यान रखना है। अब देखिए पच्चीस परसेंट वाटर है, यहां पच्चीस लिखिए, दूसरे में पचास परसेंट वाटर है, और जो यहां पे वाटर है अगर हम परसेंटेज में निकालते हैं तो वाटर ऐसे ही है ना, वाटर टू मिल्क हंड्रेड यहां पे कर देंगे, चार से दो पच्चीस, यानी पचहत्तर का आधा, आपको पता है ना पचहत्तर का आधा थर्टी सेवन पॉइंट फाइव। अब आप माइनस कीजिए, यहाँ पे क्या आ जाएगा ट्वेल्व पॉइंट फाइव, यहाँ क्या आ जाएगा ट्वेल्व पॉइंट फाइव। देखिए अगेन रेशियो वन इस टू वन आया ना, वन इस टू वन, यानी कि बारह लीटर का वन इस टू वन करेंगे तो कितना हो जाएगा छह लीटर, छह लीटर। अगर आप मिल्क से करते हैं तो मिल्क पहले में सेवेंटी फाइव परसेंट है, दूसरे में पचास परसेंट है, और यहां पे मिल्क कितना हो जाएगा five by eight into hundred, ये हो जाएगा पच्चीस इंटू पांच एक सौ पच्चीस का आधा, यानी कि सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव है ना, बराबर। अब यहां पे आप माइनस करते हैं तो यहां पे हो जाएगा twelve point five, sorry sixty two point five होगा, सिक्सटी टू पॉइंट फाइव, तो यहां पे यस ट्वेल्व पॉइंट फाइव और ये भी कितना आ रहा है ट्वेल्व पॉइंट फाइव, रेशियो क्या हो जाएगा अगेन वन इस टू वन। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि आपको तीन एक ही तरीके का वैल्यू निकालना है। आप एलिगेशन में पुट कर दीजिए कि जो नीचे आएगा वो ऑब्वियसली वो क्वांटिटी का ही रेशियो आता है। क्वांटिटी दिया है बारह लीटर, उस रेशियो में आप स्प्लिट कर दीजिए, किसी भी तरीके से बनाने की कोशिश करेंगे आएगा आंसर छह लीटर छह लीटर, ठीक है। तो एलिगेशन मेरा कहने का मतलब है कि है, बहुत ही सिंपल है, आपको उसमें से तीन वैल्यू ढूंढना है जो कि एक ही तरीके का हो। अगर आप कॉस्ट प्राइस ढूंढ रहे हैं तीनों कॉस्ट प्राइस ढूंढिए, परसेंटेज ढूंढ रहे हैं तीनों परसेंटेज ढूंढिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। A dishonest milkman professes to sell his milk at cost price, but he mixes it with water and thereby gain twenty-five percent. The percentage of water in the mixture. यानी क्वेश्चन ये है कि वो जितना मिल्क है वो कह रहा है कि मैं कॉस्ट प्राइस पे ही बेच रहा हूं, उसके बावजूद उसको 25% का प्रॉफिट मिल रहा है। अब 25% का प्रॉफिट कहां से आया? ऑब्वियसली पानी मिलाने पे ही आया। तो वो पूछ रहा है कि पानी कितना मिलाया गया कि उसको प्रॉफिट 25% का मिलेगा अगर वो कॉस्ट प्राइस पे ही बेचता है। चलिए देखते हैं। मान लेते हैं उसके पास 100 रुपीज का दूध है, ठीक है, 100 रुपीज का मिल्क है, पानी तो ऑब्वियस है ना, वाटर का कीमत जीरो। अब देखते हैं कि इसको यहां पे कॉस्ट प्राइस Mixture का क्या मिलता है। पानी मिलाने के बाद उसको Mixture, आपको पता है ना कि अगर 100 रुपीज का मिल्क है उसके पास और 25% वो गेन कर रहा है, यानी बेचने पे 125 रुपीज मिल रहा है। लेकिन जब 100 रुपीज कॉस्ट प्राइस है, 100 रुपीज कॉस्ट प्राइस है, तो Mixture का क्या उसमें मिलेगा? Mixture का उसमें आ, क्या उसमें अगर 100 रुपीज का मिल्क सेल करता है तो 100 रुपीज का मिल्क नहीं सेल करता, 100 रुपीज का वो Mixture सेल करता है, तो उसको कॉस्ट प्राइस कितना गिरेगा वो देखते हैं। अगर 100 रुपीज उसका 25% यानी 125 बाय 100 कर देते हैं, तो यानी पांच बाय सॉरी यहां पांच बाय चार हो जाएगा, सॉरी है ना, 100 रुपीज अगर x का 125 बाय 100 करते हैं तो ये यहाँ पे 100 मिलता है, यानी पांच बाय चार, पांच से ये 20 हो जाएगा, तो x इक्वल टू कितना 80, यानी Mixture का कॉस्ट प्राइस कितना गिरेगा उसका 80 रुपए, ठीक है ना। तभी अभी देखिए 80 का 25% आप बढ़ा के देखिए 100 रुपीज उसका जा रहा है ना, तो यानी कि 100 रुपीज अगर कॉस्ट प्राइस है और 80 रुपए के का मिल्क वो बेचता है तो ऑब्वियसली उसको 100 रुपए में ही मिलता है, 100 रुपए ही मिलेगा, 25% का प्रॉफिट ही हो गया ना उसको। तो अब देखिए यहाँ पे वो, यहाँ पे अगर आप माइनस करते तो ये 80 हो जाएगा, ये 20 हो जाएगा, ठीक है ना, यहाँ पे 4, यहाँ पे 1, four is to one. Question अभी खत्म नहीं हुआ। क्वेश्चन क्या पूछ रहा था? परसेंटेज ऑफ वाटर, वाटर का क्या परसेंट है, तो सिंपल 1 बाय फाइव इंटू हंड्रेड है ना, दोनों ऐड कर दिया, 20% वाटर है। गाइज ऐसे भी बना सकते हैं। दूसरा एक तरीका क्या है, गेन कितना है, प्रॉफिट, अगर ऐसा क्वेश्चन रहा तभी ये काम करिएगा। 25% का मतलब हो गया कितना, 1 बाय फोर, सिंपल एलिगेशन भी नहीं लगाना, 1 बाय फोर। अब ये 1 बाय फोर को आप टोटल पार्ट मान लीजिए कि टोटल पार्ट कितना हो गया, 5 पार्ट। 5 पार्ट में ये क्या है, ये वाटर है, और ये क्योंकि प्रॉफिट क्या है, प्रॉफिट ही, वाटर ही तो उसका प्रॉफिट है ना, तो 1 वाटर हो गया और 4 जो हो गया वो मिल्क हो गया, तो उसका वाटर का परसेंटेज अगर पूछा जाए तो 1/5, क्योंकि टोटल पार्ट ना Mixture की बात हो गई ना, अभी तो मिक्स की बात है, 4 जो प्योर मिल्क है और 5 जो है Mixture है, तो Mixture पूछ रहा है कि उसमें Mixture में वाटर कितना है, तो 20% इज योर आंसर। सिंपल, आप इस तरीके से भी इसको कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड में आते हैं जो कि एक फॉर्मूला बेस्ड है।
A container contains 40 liter of milk. From this container, 4 liter of milk was taken out and replaced by water. The process was repeated further 2 times. How much milk is now contained by the container? Question ये है कि कंटेनर में मिल्क है कितना, 40 लीटर। उसमें क्या किया गया है, 4 लीटर मिल्क निकाला गया। अब 4 लीटर मिल्क निकालने के बाद 4 लीटर पानी डाल दिया गया। तो गाइज आपको पता है ना कि 4 लीटर अगर यहाँ पे 40 में 4 लीटर हटा दिया गया तो प्योर मिल्क 36 है और जो पानी है वो 4 लीटर है। उसके बाद कहा गया कि यही प्रोसेस फर्दर 2 टाइम्स निकाला गया। तो गाइज जब दूसरी बार 4 लीटर निकालेगा तो क्या प्योर मिल्क निकलेगा? नहीं निकलेगा ना प्योर मिल्क, क्योंकि वो 4 लीटर पानी जो उसमें मिक्स हो गया है, ठीक है, 4 लीटर पानी जो मिक्स हो गया है, तो जब दोबारा निकालेंगे तो दोबारा में वो 4 लीटर प्योर मिल्क नहीं निकलेगा, तो वो मिक्स होके निकलेगा, तो वो मिक्सचर ऐसे निकलेगा। तो ऐसे क्वेश्चन को कैसे करेंगे, और ये 2 बार और किया गया, यानी कि टोटल 3 बार ऐसे 4-4 लीटर करके निकाला गया। तो इसका, अ, अगर आंसर निकालना है तो रिक्वायर्ड वैल्यू क्या हो जाएगा इसका, आप लिखिए यहाँ पे y, y क्या है मैं बताता हूँ, 1 minus x upon y, x upon y to the power n। Y है टोटल, जो उसमें टोटल जो कंटेनर कंटेन किया है टोटल, और x क्या है जो निकाला गया है जितना, ठीक है। अल्टीमेटली ये कंपाउंड इंटरेस्ट का क्वेश्चन, कंपाउंड इंटरेस्ट टाइप का क्वेश्चन है। तो यहां पे क्या करेंगे आप, यहां लिखिए 40 1 minus four by forty to the power n, यानी कितनी बार किया गया है, 3 बार किया गया। तो ये वन बाय टेन, तो यहां क्या हो जाएगा forty into nine by ten to the power तीन, nine by ten into nine by ten, ये जीरो कैंसिल हो गया। 9 का क्यूब आपको पता है ना कितना होता है, seven twenty nine upon ten. Seven twenty nine को 4 से मल्टीप्लाई कीजिए और नीचे 100 है तो पॉइंट डाल देना है, 29.16, यानी 3 बार अगर आप उसको निकालते हैं तो 29.16 लीटर प्योर मिल्क उसमें कंटेनर में बचेगा, ठीक है ना। तो इस तरीके का क्वेश्चन आप कंपाउंड इंटरेस्ट के तरीके से भी बना सकते हैं, ठीक है, और परसेंटेज के तरीके से भी चाहे तो बना सकते हैं। देखिए 40 लीटर दूध है, 4 लीटर अगर उसमें से निकाला गया यानी 10% निकाला गया। अब इसका 10% निकाल देते तो बचेगा कितना, 90% ना। फिर अब ये जो व्हाटएवर जो भी बचेगा, फिर 10% निकाला गया क्योंकि 3 बार निकाला गया है ना, तो आप 3 बार 90% ऐसे कर दीजिए। देखिए ध्यान से, आपका वही आंसर आया था ना, यही हुआ था ना परसेंट। तो परसेंटेज के तरीके से भी बना सकते हैं। गाइस अभी हम कुछ ऐसे क्वेश्चन की ओर चलते हैं जहां पे जो क्वेश्चन मैं दूसरे टॉपिक के क्वेश्चन को पिक करूंगा, दूसरे टॉपिक के क्वेश्चन रहेंगे, उसको हम एक बार उस तरीके से सॉल्व करेंगे जो दूसरे टॉपिक का तरीका है, एंड उसमें ये भी देखेंगे कि एलिगेशन का क्या स्कोप है। तो इससे क्या होगा, आपको दूसरे टॉपिक में भी थोड़ा पकड़ बनेगा कि हाँ वहां पे भी हम लोग एलिगेशन यूज कर सकते हैं, किस टाइप के क्वेश्चन भी यूज करना है वो अभी पता चलेगा। चलिए कुछ और क्वेश्चन की ओर चलते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं, फोर, फाइव एंड सिक्स, ये तीन क्वेश्चन ऐसे क्वेश्चन मैंने पिक किए हैं जो दूसरे टॉपिक के क्वेश्चन है। ठीक है, हम दूसरे टॉपिक के क्वेश्चन दूसरे टॉपिक के तरीके से भी करेंगे और यहाँ पे देखेंगे कि क्या एलिगेशन यूज हो सकता है क्या एंड हो सकता है। और इस टाइप के अगर क्वेश्चन आए तो ये हर शॉर्टकट का एक लिमिटेशन तो होता ही है कि अगर इस टाइप के रहे और इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में दिख जाते हैं तो प्लीज थोड़ा सा ध्यान रखिए, अगर एग्जाम में क्लिक कर गया तो काफी जल्दी ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। पहले हम देखते हैं इसका तरीका। अब money lender gives ten thousand partly to A and remaining to B at six percent and ten percent rate of interest respectively and get seven fifty rupees as the interest for the one year, है ना, दोनों मिला के साढ़े सात सौ रुपये उसको इंटरेस्ट मिलता। What amount he gives to person A, यानी कि दस हजार रुपये वो ए और बी दोनों को देता है। ए को मान लेते हैं एक्स रुपीज देता है प्रिंसिपल, बराबर, और बी को कितना देगा, तो बी को देगा टेन थाउजेंड माइनस एक्स, जो बचा हुआ अमाउंट है। रेट ऑफ इंटरेस्ट इसका पता है ना कितना है, सिक्स परसेंट, और बी का कितना है टेन परसेंट। टाइम दोनों के लिए वन ईयर। बोला है साढ़े सात सौ रुपए टोटल इंटरेस्ट मिला, यानी कि इसका इंटरेस्ट, अब इसका इंटरेस्ट क्या मिलेगा, principal into rate into time upon hundred plus इसका इंटरेस्ट यानी ten thousand minus x, ten thousand minus x into ten into one upon hundred. अब हंड्रेड हंड्रेड को आप चाहे तो यहां कट कर सकते हैं, मत करिए कट, ये हंड्रेड हंड्रेड एलसीएम लेंगे तो यहां आ जाएगा सेवन फाइव ट्रिपल जीरो और यहां हो जाएगा सिक्स एक्स प्लस टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये अमाउंट टेन थाउजेंड से वन लाख बन जाएगा और ये हो जाएगा टेन एक्स। अब minus ten x plus six x हो जाएगा माइनस फोर एक्स, तो इधर ले आएंगे तो ये हो जाएगा plus four x. Seventy five thousand उधर जाएगा तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड हो जाएगा। इससे आप चाहे तो कट करके अमाउंट का निकाल सकते हैं। तो ये क्या सिक्स, तो इसका साथ मतलब सिक्स टू फाइव जीरो क्या है, ए का प्रिंसिपल, यानी ए को वो कितना पैसा दिया था सिक्स टू फाइव जीरो। अब ये तो हो गया बात कि हाँ ठीक है ये उसको दिया गया है ना, ये इस तरीके से। अब क्या चांस है क्या कि हम उसको तीन तरीके का वैल्यू है क्या, चलिए देखते हैं, फाइंड करते हैं कि ऐसे क्वेश्चन रहा तो कैसे बना सकते हैं। दो इंटरेस्ट तो दिख रहा है, तीसरा नहीं दिख रहा है, ठीक है ना, दो इंटरेस्ट दिख रहा है, तीसरा नहीं दिख रहा है।
तो यहां पे हम एक तरीके से निकाल सकते हैं। देखिए टेन थाउजेंड रुपीज है, अगर छह परसेंट टेन थाउजेंड पे निकाला जाए तो क्या निकलेगा, छह सौ रुपये, बराबर है क्या? और टेन परसेंट टेन थाउजेंड पे निकाला जाए तो कितना निकलेगा, वन थाउजेंड। जबकि इंटरेस्ट वो क्या बोल रहा है, साढ़े सात सौ मिला है, ठीक है। अब इसको आप माइनस कीजिए, यहां पे लिखिए टू फिफ्टी और यहां पे लिखिए वन फिफ्टी, है ना। अब यहां पे क्या हो जाएगा, जीरो जीरो कैंसिल, पांच तीन, फाइव इज टू थ्री का रेशियो। किसका पूछा है, person A person B. A को कितना दिया है, तो टोटल अमाउंट कितना था टेन थाउजेंड, ए को कितना देगा पांच अपॉन टोटल क्वांटिटी होता है ना ये टोटल अमाउंट आठ, आठ से आप कट कीजिए वन टू फाइव जीरो, मल्टीप्लाई कीजिए सिक्स टू फाइव जीरो, यहां से भी आ सकता है। एक दूसरा तरीका, दिखने में नहीं लग रहा है कि इंटरेस्ट दिख रहा है तीसरे पार्ट का, लेकिन साढ़े सात सौ टेन थाउजेंड का कितना परसेंट होता है, साढ़े सात सौ सेवन पॉइंट फाइव होता है कि नहीं होता है? तो क्या मैं यहां पे लिख सकता हूं, चलो यहां पे सिक्स परसेंट और यहां टेन और यहां लिख देता हूं सेवन पॉइंट फाइव, तो ये कितना हो जाएगा टू पॉइंट फाइव और ये कितना हो जाएगा वन पॉइंट फाइव। रेशियो यही आएगा क्या, ध्यान से देखिए यही आएगा रेशियो। तो मेरा कहने का मतलब है कि आप किसी भी तरीके से बनाइए, तीन अगर एक तरीके का वैल्यू आपने ढूंढ लिया, हाँ कुछ क्वेश्चन में आपको निकालना पड़ता है जैसे यहाँ पे, तो आपको समझना पड़ेगा कि क्या हम निकाल सकते हैं क्या। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन दिया रहे कि ये फिगर है उसको दो पार्ट में बांटा गया इस इंटरेस्ट इस इंटरेस्ट रेट से, ठीक है, और बीच में यानी कि मैंने यहाँ पे छह सौ और वन थाउजेंड क्यों लिया था, अगर एक ही पर्सन को देता तो उसको छह सौ मिलता ना, दूसरे पर्सन को अगर टेन परसेंट की रेट से देता तो थाउजेंड मिलता, लेकिन उसको मिल कितना रहा है सेवन फिफ्टी, यानी कि अमाउंट को जो स्प्लिट किया गया उसका हम अगर रेशियो निकाल देते हैं तो हमें पता चल जाएगा कि इसको कितना और उसको कितना मिल गया। अगर सब सिर्फ इंटरेस्ट की बात किया जाए रेट ऑफ सिक्स परसेंट टेन परसेंट, हमने यहां से निकाल दिया साढ़े सात परसेंट, अब वहां पे देखते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से भी चाहते तो इस क्वेश्चन को हम निकाल सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या लिखा गया, a sum of one hundred eighteen rupees was divided among fifty boys and girl, है ना, पचास टोटल पचास लड़के और लड़कियों में बांटा गया कितना, एक सौ अठारह रुपए। Such that each boy receive कितना two point six zero and girl कितना रिसीव की है one point eight zero. Find the number of boys. Boys है गर्ल है, हमें चूंकि बॉय का बोला है तो इसी को एक्स मान लेते हैं, गर्ल कितनी हो जाएगी फिफ्टी माइनस एक्स हो जाएगी। तो क्वेश्चन में क्या बोला है कि हर एक लड़का टू पॉइंट सिक्स जीरो, यानी बोल सकते हैं two point six zero into x है ना टोटल पैसा, प्लस 50 माइनस एक्स और लड़कियों को कितना मिला 1.80 इक्वल टू कितना हो जाएगा, टोटल पैसा कितना है 118 रुपये है ना, तो यानी कि 118 रुपए। तो इससे नंबर ऑफ बॉय का निकल जाएगा क्योंकि एक्स हमने नंबर ऑफ बॉय ही माना है। 2.60x प्लस 1.80 इंटू फिफ्टी, तो ये कितना हो जाएगा, ये जीरो हटा ही देते हैं, अठारह पच्चीस नब्बे, नब्बे हो जाएगा है ना, minus one point eight x equal to एक सौ अट्ठारह। अब 1.8 इसमें माइनस करते हैं तो कितना हो जाएगा, 0.8x इक्वल टू नब्बे माइनस करते हैं 28, x इक्वल टू कितना हो जाएगा अट्ठाईस अपॉन जीरो पॉइंट एट, पॉइंट हटाइए, ये आपका आंसर रेडी 35, यानी x इक्वल टू पैंतीस। X हमने क्या माना था, नंबर ऑफ बॉयज, यानी 35। तो ये तो तरीका था इसका, एक तरह से बोल सकते हैं सिंप्लीफिकेशन टाइप का क्वेश्चन है। क्या यहाँ पे हमारा यूज हो सकता है क्या? यस, यहाँ पे भी हम यूज कर सकते हैं, ठीक है। कैसे यूज कर सकते हैं वो देखेंगे। ये सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन था। अब देखते हैं हम कि एलिगेशन इसमें अप्लाई हो सकता है क्या। गाइज यहाँ पे तीन तरीके का, तीन वैल्यू दिख रहा है क्या? चलिए, एक तो दिख रहा है बॉय का 2.60 दिया गया, गर्ल को 1.80 दिया गया, ओवरऑल कितना दिया गया दिख रहा है क्या? दिख रहा है 118 रुपए कितने लोगों में बांटा गया, 50। तो ऑन एन एवरेज कितना निकलेगा, मीन प्राइस होता क्या है, यही तो होता है ना, सॉरी 118 है ना, जीरो हटाते हैं यहां पॉइंट करते हैं तो ये कितना हो जाएगा 2, तो 10 हो जाएगा, यहां 18, 3 15, 2.36 है ना। अब इसको माइनस करते हैं, देखते हैं, इसको अगर माइनस करते हैं तो ये कितना हो जाएगा 6 और 13 में से 8 गया 5, 0.56 हो जाएगा। और इधर माइनस करते हैं तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 4 2, 0.24, पॉइंट पॉइंट कैंसिल हो जाएगा, आठ सत्ते छप्पन, आठ तीन चौबीस, यानी सेवन इस टू थ्री का, सेवन इस टू थ्री का रेशियो आया। क्या आता है ये, ये नंबर ऑफ बॉयज ही आएगा ना, क्वांटिटी आया। तो ये बॉयज का था और ये गर्ल, टोटल हमें पता है ना कितना है, 50 है। बॉयज का निकालते हैं सेवन इंटू टेन अपॉन फिफ्टी, क्योंकि उसी का पूछा है, 35 आंसर। तो इस तरीके से चाहें तो निकाल सकते हैं। तो ये था क्वेश्चन नंबर 5 का आंसर। तो इस एलिगेशन चाहे तो लग सकता है ऐसे ऐसे क्वेश्चन में, आपको समझना है किस टाइप के क्वेश्चन में एलिगेशन लगता है, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 7 की ओर चलते हैं। 7 का जो क्वेश्चन है, टाइम एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन है, देख के लगता नहीं है कि टाइम एंड डिस्टेंस में भी एलिगेशन इन हो सकता है, ठीक है, लेकिन अगर इस क्वेश्चन को अच्छे से देखिए, ठीक है, हम यहां पे भी यूज करेंगे। चलिए ठीक है, पहले हम लोग तरीका से देख लेते हैं कैसे। A man travelled a distance of 90 kilometre in 9 hour, partly on foot at 8 kilometer per hour and partly on bicycle at 17 kilometer per hour. Find the distance traveled on foot. ये बाय फुट है और ये बाय बाइसाइकिल। बाय फुट मान लेते हैं कि x किलोमीटर चला टोटल डिस्टेंस, और तो यहां पे डिस्टेंस कितना हो जाएगा 90 माइनस एक्स, क्योंकि टोटल डिस्टेंस कितना है 90 किलोमीटर। स्पीड दिया है कितना 8 किलोमीटर पर आवर, और यहां स्पीड कितना है 17 किलोमीटर पर आवर, और दोनों मिला के क्या बताया है टाइम, दोनों मिला के टाइम इक्वल टू 9 आवर, दोनों मिला के, ठीक है ना। हम बोल सकते हैं time taken by foot plus time taken by bicycle equal to 9 hour, ऐसे क्वेश्चन बनता है ना। एंड टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, distance upon speed, distance upon speed equal to 9। ये हो जाएगा 17x और ये हो जाएगा नौ, सेवन ट्वेंटी माइनस एट एक्स, और ये क्या हो जाएगा, सब मल्टीप्लाई हो रहा है, सेवनटीन इंटू नाइन इंटू एट। मैं मल्टीप्लाई में जनरली बिलीव नहीं करता हूं। यहां हो जाएगा नाइन एक्स और अच्छा 9 इसमें कॉमन ले लें क्या, तो नौ ठीक बहत्तर, तो यहाँ 80 हो जाएगा इक्वल टू। अब मैंने 9 इसलिए कॉमन लिया क्योंकि आप ध्यान से देखिए ये कैंसिल हो जाएगा। अब हम चाहें तो 17 इंटू आठ कर सकते हैं, तो कितना हो जाएगा 136 और माइनस एटी, तो x इक्वल टू अपना आंसर आ गया 56। तो x इक्वल टू आंसर आ गया 56। तो x क्या माना था हमने, बाय फुट, यानी बाय फुट यानी पैदल वो कितना चला 56 किलोमीटर, 90 में कितना चला वो 56। अब क्या हम एलिगेशन यूज कर सकते हैं क्या इसमें, देखते हैं, ठीक है। आई होप कि समझ में आ गया होगा। Time by foot plus time by bicycle equal to 9 लिया हमने और इसको सॉल्व कर दिया speed up, sorry distance upon speed के तरीके से। नाउ एलिगेशन क्या इसमें भी यूज कर सकते हैं, यस इसमें भी यूज कर सकते हैं। देखिए कैसे यूज करना है। स्पीड दिख रहा है ना दो, लिख देते हैं पहले, ये बाय फुट था, बाईसाइकिल 17, मिक्स करके पता है क्या दिया है क्या, ध्यान से देखिए दिया है नब्बे किलोमीटर इन नाइन आवर, मतलब ओवरऑल किस स्पीड से गया है वो, एवरेज स्पीड क्या हुआ यहाँ पे टेन है ना। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा सेवन, और यहाँ क्या आ जाएगा, रेशियो क्या आया seven is to two, and total time क्या लिखा हुआ है नाइन आवर। तो हम बोल सकते हैं कि बाय फुट वो कितना चला, बाय फुट कितना आवर तक चला है nine into seven by nine, यानी कि सात आवर वो चला बाय फुट और दो आवर चला वो बाय बाइसाइकिल। तो सात घंटे चलता है किस स्पीड से, आठ की स्पीड से, है ना। तो बाय फुट डिस्टेंस चाहे आप किसी से भी निकाल लीजिए डिस्टेंस, अब तो डिस्टेंस किसी से भी निकल जाएगा, है ना। तो डिस्टेंस इक्वल टू क्या होता है, स्पीड इनटू टाइम। स्पीड क्या है, स्पीड है इसका क्या है एट किलोमीटर पर आवर, और टाइम क्या है, तो ये कितना डिस्टेंस चला है वो फिफ्टी सिक्स का डिस्टेंस चला है। तो गाइज आज मैंने कम क्वेश्चन पिक किया, ठीक है, लेकिन मैंने आ, कोशिश ये किया है कम क्वेश्चन, सिर्फ इतना ही क्वेश्चन अगर आप Allegation Mixture के समझ आते हैं। देखिए डिफिकल्ट क्वेश्चन हर एक टॉपिक में हो सकते हैं, सबसे सिंपल सिंप्लीफिकेशन में भी आपको डिफिकल्ट क्वेश्चन दिख जाते हैं, लेकिन अगर वो क्वेश्चन नहीं बना तो इसका ये मतलब नहीं कि हमें सिंप्लीफिकेशन नहीं आता है। Allegation Mixture में अगर सेवेंटी एटी परसेंट क्वेश्चन अगर आप बना लेते हैं और उसके बाद कुछ एक क्वेश्चन नहीं बनता तो इसका ये मतलब नहीं है कि आपको Allegation Mixture नहीं आता है। Allegation Mixture में आप कोशिश कीजिए कि एटलीस्ट बेसिक क्वेश्चन बन जाए आपसे। कुछ डिफिकल्ट क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, I agree. अगर बहुत ज़्यादा आपको डिफिकल्ट क्वेश्चन दिखता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके भेजिए, हम उसको सॉल्व करेंगे, उसके लिए अलग से एक सेशन रखेंगे, ठीक है। तो वो भी क्वेश्चन हम आपको करके दिखाएंगे उसमें, और कैसे उसमें अप्रोच होता है वो उसमें आपको बताएंगे। बट मेरा एम ये है कि आप ट्राई कीजिए बेसिक क्वेश्चन को एटलीस्ट सॉल्व करने का। बेसिक क्वेश्चन आप सॉल्व कीजिए एंड, uh, ऐसे क्वेश्चन जब भी आपको दिखे और एक ट्राई कीजिए कि हाँ कुछ एक और टॉपिक में यूज कीजिए कि क्या हम Allegation Mixture वहां पे यूज कर सकते हैं क्या, ट्राई कीजिए। ये एक ऐसा टॉपिक है जहां इसके कंसेप्ट को, यानी कि इसका जो एलिगेशन का रूल है हम दूसरे किसी सब टॉपिक में भी अप्लाई कर सकते हैं अगर इसका Allegation Mixture का आपका बेसिक या Allegation Mixture का कंसेप्ट आपको अच्छे से पता है तो। I hope कि आज का सेशन आपको पसंद आया होगा। गाइस अगर वीडियो पसंद आते हैं तो प्लीज लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को and don't forget to press the bell icon. Thank you so much guys.